जैसा कि दोस्तों हम सभी को पता है कि 2007 में world tallest building Burj Khalifa का स्ट्रक्चर बनकर तैयार हो चुका था। लेकिन दोस्तों बस कमी थी तो ग्लास पैनल की, जिसमें दोस्तों 24,000 ग्लास पैनल लगने थे। लेकिन दोस्तों उसमें दिक्कत ये आ रही थी कि दुबई की कड़कती धूप की वजह से बुर्ज खलीफा के अंदर का जो टेम्परेचर है ना वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता। और दोस्तों वो बढ़ा हुआ टेम्परेचर इतना उतना नहीं था, बल्कि दोस्तों वो 98 डिग्री सेल्सियस तक जा पहुंचा था। और दोस्तों इतनी कड़कती गर्मी में शायद ही कोई ऐसा इंसान होगा जो जिंदा रह पाता। और दोस्तों यही कारण से पूरे 18 महीने तक बुर्ज खलीफा का जो कंस्ट्रक्शन है ना वो रुका रहा। और दोस्तों इन 18 महीने में एक हल ढूंढा गया, वो था दोस्तों हाईटेक एल्यूमिनियम ग्लास, जो कि दोस्तों सूरज से आने वाली हैवी गर्मी को वो ग्लास रिफ्लेक्ट करके अंदर के टेम्परेचर को काफ़ी अच्छे से मेंटेन करता। लेकिन दोस्तों बुर्ज खलीफा पर इन सारे ग्लास की लगाने की कॉस्ट लगभग 3 अरब रुपए बैठती, जो कि दोस्तों काफ़ी ज़्यादा थी। इसलिए दोस्तों एक नई फैक्ट्री इन सारे ग्लास पैनल को लगाने के लिए तैयार किया गया और दोस्तों पूरे 4 महीने में इन सारे ग्लास पैनल को तैयार कर लिया गया। तो गाइस है ना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग फैक्ट। गाइस ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट जानने के लिए हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर लें और अगर आप इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो भी ज़रूर कर लीजिएगा।